Hello friends, exam preparation में मैं प्रियंका एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूं। और आज मैंने टॉपिक लिया है हिस्ट्री का, भारतीय क्रांतिकारियों द्वारा महत्वपूर्ण ब्रिटिश अधिकारियों की हत्याएं। तो जो भी बच्चे हिस्ट्री में इस टॉपिक में कभी भी प्रॉब्लम हुई हो तो आप नहीं होगी। आपको क्या करना है, पूरा वीडियो बहुत अच्छे से देखना है और इस वीडियो को देखने के बाद कोई भी आपकी मिस्टेक हो रही है या नहीं याद हो रहे फैक्ट्स, उनको आप शॉर्ट नोट्स के फॉर्म में लिख लीजिएगा। एग्जाम टाइम में क्विक रिवीजन के लिए बेहतर रहेंगे। यहाँ पर जो लिस्ट ली गई उसमें ब्रिटिश अधिकारी हैं जिसकी हत्या हुई, किस क्रांतिकारी ने उसकी हत्या की और वो वर्ष एक साथ आपको मिल जाएगा। यूपीपीएससी की आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, जीएस के लिए क्लास आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। डेली दोपहर एक बजे और रात को नौ बजे टॉप थाउजेंड क्वेश्चन की सीरीज चल रही है RO aro के लिए। प्लेलिस्ट बनी हुई चैनल पर, चेक करेंगे मिल जाएगी। अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ब्रिटिश अधिकारी की बात की जाए तो पूना का प्लेग कमिश्नर था रैंड और लेफ्टिनेंट है आयरेस्ट। इनकी हत्या की जाती किसके द्वारा? चापेकर बंधु। ये कौन कौन थे? दामोदर चापेकर और बालकृष्ण चापेकर। कब इनकी हत्या होती है? अट्ठारह सौ सत्तानवे में। तो किसकी याद रखनी है? कमिश्नर रैंड और लेफ्टिनेंट आयरेस्ट की अट्ठारह सौ सत्तानवे में चापेकर बंधुओं ने हत्या की। फिर है मुजफ्फरपुर का मजिस्ट्रेट था किंग्सफोर्ड, इसकी हत्या की थी Prafull Chaki और Khudiram Bose ने। इनके द्वारा ये हत्या का असफल प्रयास किया गया और ये जब इन्होंने ये प्रयास किया, मिस्टर कैनेडी की पत्नी और पुत्री उसमें मारी गई। और इसको हम किस नाम से जानते हैं? मुजफ्फरपुर बम कांड। तो आपसे अगर ये पूछा जाता है तो इसके बारे में ये हो गई जानकारी। और इसकी डेट याद रखिएगा, तीस अप्रैल उन्नीस सौ आठ को ऐसी घटना होती है, तीस अप्रैल उन्नीस सौ आठ। नेक्स्ट है कर्जन वाइली की हत्या करते हैं Madanlal Dhingra, कब? उन्नीस सौ नौ में, ठीक है, एक साल बाद याद रखना है। सॉन्डर्स की हत्या किसने करी? Bhagat singh, Chandrashekhar azad और Rajguru ने, कब? उन्नीस सौ अट्ठाईस में। उन्नीस सौ अट्ठाईस में Bhagat singh, Chandrashekhar azad और Rajguru ने सॉन्डर्स की हत्या की थी। फिर है ए एम टी जैक्सन, ये नासिक के कलेक्टर थे और इनको, इनकी हत्या करी Anant Laxman kanhare ने। ये अभिनव भारत के सदस्य भी रहे थे, इनको याद रखना है। और ये कब हुआ? उन्नीस सौ नौ में। तो उन्नीस सौ नौ में कर्जन वाइली की हत्या और उसके साथ साथ आपको याद रखना है ए एम टी जैक्सन की भी हत्या कब होती है? उन्नीस सौ नौ में। नेक्स्ट है Calcutta police commissioner Charles Tegart. वैसे तो इनकी हत्या की कोशिश की गई थी, लेकिन गोपीनाथ साहा जब इनकी हत्या करते हैं तो चार्ल्स समझकर गलती से इन्होंने अर्नेस्ट डे नामक व्यक्ति की हत्या कर दी थी उन्नीस सौ चौबीस में। फिर है नासिक के जिला मजिस्ट्रेट जैक्सन, कर्वे गुट के देखेंगे Anant Laxman kanhare, इन्होंने दिसंबर उन्नीस सौ नौ में नासिक के जिला मजिस्ट्रेट ये जैक्सन अभी हम लोगों ने पढ़ा, इनकी हत्या की थी।
नेक्स्ट है जतीन्द्र नाथ मुखर्जी, ये बंगाल के क्रांतिकारी थे। अब ये देखिए विवेकानंद, अरविंद घोष इनके निष्ठावान अनुयायी थे। और देखेंगे आप युगांतर, अनुशीलन समिति, गदर पार्टी सरीखी, ये क्रांतिकारी समितियों के सक्रिय सदस्य रहे थे। और इनका नाम आपको ये बहुत अच्छे से याद रखना है, बाघा जतीन, ये इस नाम से पुकारे जाते थे, इस नाम से जाने जाते थे। अनुशीलन समिति की स्थापना मूलतः प्रथम मित्र, आप पी मित्रा याद करिए, और उनके साथ थे पुलिन दास, इनके द्वारा की गई थी। तो अनुशीलन समिति इंपॉर्टेंट है। जतीन नाथ मुखर्जी, बाघा जतीन जो हैं, आप इनका वक्तव्य देख सकते हैं, हम देश को जगाने के लिए अपनी जान भी दे सकते हैं, ये इनका वक्तव्य था। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान युगांतर पार्टी के बाघा जतीन्द्र ने वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय, भूपेन्द्र दत्ता, लाला हरदयाल, अबनी मुखर्जी और रास बिहारी बोस की मदद से Zimmermann plan, Indo German conspiracy के अंतर्गत जर्मन गोला बारूद आयात करने की योजना बनाई थी। हालांकि योजना अंततः विफल हो गई क्योंकि इस योजना को किसी देशद्रोही मुखबिर द्वारा लीक कर दिया गया था और जतिन और उसके सहयोगियों को पुलिस ने 1915 में बालासोर, जो कि उड़ीसा में है, वहां पर ढूंढ लिया था और लगभग सभी लोग मारे गए थे और गिरफ्तार कर लिए गए थे। नेक्स्ट पढ़ना है आपको बारीन्द्र कुमार घोष, ठीक है, और भूपेंद्र नाथ दत्त को। बारिंद्र कुमार घोष और भूपेंद्र नाथ दत्त के सहयोग से वर्ष 1907 में कलकत्ता में क्रांतिकारी संगठन के रूप में अनुशीलन समिति का पुनर्गठन किया गया। अरविंद घोष भी इससे जुड़े थे। काम की सरलता के लिए इसका दूसरा कार्यालय ढाका में वर्ष 1908 में खोला गया था। फिर है व्यायाम मंडल, चापेकर बंधुओं द्वारा देखेंगे चापेकर बंधुओं में कौन-कौन है, दामोदर हरि चापेकर और बालकृष्ण हरि चापेकर। इसके साथ साथ वासुदेव हरि चापेकर, ये देखेंगे अठारह सौ छियानबे से अठारह सौ सत्तानबे ईस्वी में पूना में व्यायाम मंडल की इन्होंने स्थापना की थी। इसकी स्थापना विशुद्ध राजनीतिक उद्देश्य से की गई थी। फिर पुलिन बिहारी दास ने वर्ष 1908 की बर्रा डकैती का स्थान पूर्वी बंगाल में अवस्थित था। बर्रा डकैती करने वाले क्रांतिकारियों के समूह को पुलिन बिहारी दास ने ही नेतृत्व प्रदान किया था। अब देखिए नए क्रांतिकारी, मतलब अभी अब अगले क्रांतिकारी पढ़ेंगे अरविंद घोष और बारिंद्र घोष के बारे में। ये अलीपुर षड्यंत्र मामला आपको याद रखना 1908 का। इससे अरविंद घोष और उनके भाई थे बारिंद्र घोष, इनके साथ साथ 39 लोग थे जो अवैध हथियार रखने के आरोप में गिरफ्तार हुए थे। और इस मामले में देखेंगे 17 लोगों को सजा हुई थी, परंतु जो अरविंद घोष थे इनको रिहा कर दिया गया था। इस मामले में अरविंद घोष का जो बचाव था वो चितरंजन दास जी ने किया था। ठीक है, अलीपुर षड्यंत्र मामले में ही सरकारी गवाह बने थे नरेंद्र गोसाई, इनकी हत्या की थी कन्हाईलाल दत्त और सत्येंद्र बोस ने, जेल में ही गोली मारकर इनकी हत्या कर दी थी और इसी के कारण इनको फांसी हुई थी। ठीक है, अब याद करेंगे चंद्रशेखर आज़ाद जी के बारे में। वर्ष 1928 में चंद्रशेखर आज़ाद के नेतृत्व में दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना हुई, HSRA।
याद रखना है, ठीक है। इसका उद्देश्य भारत में एक समाजवादी गणतंत्रवादी राज्य की स्थापना करनी थी। डेट याद रखिएगा, कौन किससे संबद्ध रहा है, किस क्रांतिकारी संगठन से, ये याद रखना है। देखिए वो मैंने करा दिया, ब्रिटिश जो गवर्नर जनरल थे उनकी हत्या किसने करी, किस क्रांतिकारी ने की। अब उसमें जिन क्रांतिकारियों को आपने पढ़ा है उनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, वो मैं आगे आपको करवा रही हूँ। तो जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं इनके याद रखिए, क्योंकि स्टेटमेंट वाइज या फैक्ट वाइज आपको क्वेश्चन मिलेंगे RO aro में और उसके साथ साथ पीसीएस में आप देखेंगे। फिर देखिए Bhagat singh तथा बटुकेश्वर दत्त, इसमें देखेंगे हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन जो एच एस आर ए था, इसके दो सदस्य Bhagat singh और बटुकेश्वर दत्त, इन्होंने 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को केंद्रीय विधानसभा में बम फेंका था। तो पहले एच आर ए था, उसके बाद में इससे जुड़ते हैं Bhagat singh, तब ये एच एस आर ए हो जाती है। तो इसके बारे में आपको ये फैक्ट याद रखना है। और इन्होंने केंद्रीय विधानसभा में बम कब फेंका? 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को। डेट इंपॉर्टेंट है अगर आप RO aro का एग्जाम देने जा रहे हैं, एक एक डेट अच्छे से याद करिए। फिर Bhagat singh, Rajguru और सुखदेव, मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट आप यहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं, स्टार लगा लीजिए। Bhagat singh, Rajguru और सुखदेव को फांसी 23 मार्च 1931 को इन तीनों लोगों को फांसी दी गई थी। चोरी छिपे इनका अंतिम संस्कार कहाँ किया गया? फिरोजपुर जिले में सतलज नदी के तट पर। इंकलाब जिंदाबाद का पहली बार नारे के रूप में प्रयोग Bhagat singh ने किया था। अब पढ़ेंगे सूर्य सेन। ये क्रांतिकारी चटगांव शस्त्रागार धावे को मास्टर दा के नाम से प्रसिद्ध सूर्य सेन ने आयोजित किया था। तो आपको चटगांव शस्त्रागार धावा याद रखना है। सूर्य सेन ने बंगाल में इंडियन रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना की थी। इंडियन रिपब्लिकन आर्मी, ठीक है, ये आपको याद रखना है, इसकी स्थापना की थी। इसके सदस्यों ने अनंत सिंह, अंबिका चक्रवर्ती, लोकीनाथ, प्रीतिलता वाडेदार, गणेश घोष, कल्पना दत्त, आनंद गुप्ता तथा टेगराबल प्रमुख थे। तो इसमें कौन-कौन से सदस्य थे वो आपको याद रखना है, ठीक है, इंडियन रिपब्लिकन आर्मी में। चटगांव शस्त्रागार में वंदे मातरम नारे के साथ सूर्य सेन ने तिरंगा ध्वज लहराया था। चटगांव शस्त्रागार छापा 18 अप्रैल 1930 को हुआ था। तो चटगांव शस्त्रागार छापा कब हुआ? 18 अप्रैल 1930। आप चाहें तो डेट एक जगह जरूर लिख सकते हैं, जो भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। फिर देखिए जतीन दास, लाहौर षड्यंत्र केस के अंतर्गत गिरफ्तार जतीन दास ने जेल में राजनीतिक बंदी का दर्जा प्राप्त किया था, क्योंकि इन्होंने भूख हड़ताल की थी और 64 दिन की भूख हड़ताल के बाद सितंबर उन्नीस सौ उनतीस में उनकी मृत्यु हो गई थी। ये भी आपको अच्छे से याद रखना है। फिर अरविंद घोष, निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन अरविंद घोष ने किया था। इनकी बुक थी वंदे मातरम इसमें। अब पढ़ेंगे सुभाष चंद्र बोस के बारे में। सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस पद से देखिए अध्यक्ष पद त्याग कर दिया था इन्होंने। फिर इन्होंने क्या किया, 3 मई उन्नीस सौ उनतालीस को फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। अब आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि कौन सा वो अधिवेशन था जिसमें सुभाष चंद्र बोस ने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया था और उनकी जगह कौन अध्यक्ष बने थे। ये मैं करा चुकी हूँ, इसलिए मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रही हूँ। फिर है शांति घोष और सुनीति चौधरी, आपको इनको भी याद रखना है।
दिसंबर 1931 में बंगाल की दो स्कूली छात्रा थीं, शांति घोष और सुनीति चौधरी। इन्होंने एक जिला अधिकारी की गोली मार के हत्या कर दी थी। फिर है बीना दास। ये जनवरी 1932 में बीना दास ने दीक्षांत समारोह था, उसमें उनको उपाधि देनी थी और वो उपाधि ग्रहण करने के समय बहुत ही नज़दीक से जैक्सन पर गोली चला देती हैं, वो गवर्नर था। Bhagat singh ने कहा था आलोचना और स्वतंत्रता चिंतन एक क्रांतिकारी की दो विशेषताएं। तो Bhagat singh के बारे में दिया गया है, अलग से आप बीना दास जी के बारे में याद कीजिए और ये स्टेटमेंट याद रखना है कि ये पूछ लिया जाता है किसने कहा था। फिर राम प्रसाद बिस्मिल, आपको पता है काकोरी कांड, जो कि काकोरी ट्रेन एक्शन के नाम से अब जाना जाता है। काकोरी ट्रेन एक्शन में आप देखेंगे इसमें शामिल थे राम प्रसाद बिस्मिल। राम प्रसाद बिस्मिल ने सरफरोशी की तमन्ना गीत को प्रसिद्ध करने का काम किया था। अब देखिए बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं कि इसकी रचना किसने की, राम प्रसाद बिस्मिल की। इस गीत को लिखा था बिस्मिल अजीमाबादी ने, ना कि राम प्रसाद बिस्मिल ने। इन्होंने इसको प्रसिद्ध करने का कार्य किया था। तो इनका जो ये है सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, ये याद रखना है किसने कहा था, राम प्रसाद बिस्मिल ने। काकोरी कांड में इन्हें गोरखपुर में फांसी दी गई थी। ये जगह बहुत पूछी जाती है कि राम प्रसाद बिस्मिल को फांसी कहाँ पे दी गई थी। अब आपको कमेंट करके बताना इनके साथ साथ और किन लोगों को फांसी दी गई थी और वो स्थान कौन कौन सा था। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में करा चुकी हूँ, पूछा भी गया है कई बार। सर सैयद अहमद खां, अब इनके बारे में याद करिए, इंडियन पैट्रियट एसोसिएशन की स्थापना भी की थी इन्होंने, सर सैयद अहमद खां ने, और अट्ठारह सौ अट्ठासी में कांग्रेस के विरोध में की थी, तो इनके बारे में भी आपको याद रखना है। फिर है Bhagat singh स्मारक, फिरोजपुर में शहीद सिंह स्मारक स्थित है, जहां प्रतिवर्ष 23 मार्च को हजारों लोग श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। जहां पर इनका चोरी छिपे, मैंने बताया ना कि इनको जब फांसी दी गई तो चोरी छिपे वहां पर ही इनका अंतिम संस्कार कर दिया गया था, वो जगह आपको याद रखनी है। तो यहाँ पर हमने इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखे जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आप खुद देख रहे हैं कितने इंपॉर्टेंट हैं। RO aro का एग्जाम भी फैक्चुअल ही होता है और UP PCS प्री देने जा रहे हैं तो आपको स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन मिलेंगे और उसमें से आपकी एक डेट भी गलत हुई, आप स्टेटमेंट सही से नहीं याद रखोगे तो भी गलती हो सकती है। तो कौन-कौन से क्रांतिकारी हैं, किस संगठन से जुड़े रहे हैं और किस, किसकी हत्या की है, किस गवर्नर की हत्या कर दी, ये भी चीज़ें आपको इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा। कोई भी प्रॉब्लम है आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को शेयर करते रहिए। और ऐसे ही और टॉपिक के साथ मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।